नमस्कार हल्चल में आपका स्वागत है सबसे पहले नज़र डालते हैं अपने शहर और आसपास की हल्चल पर दसुहा में एक तेज रफ्तार कार ने अलग अलग जगों पर दो व्यक्तियों को मारी टकर दोनों की हुई मौत जालंधर की मकसूदा सबजी मंडी में एक कारोबरी से तेज़ दार हत्यारों के बल पर हुई लूट लूटेरे 7.5 लाग की नकदी लूट हुए फरार खुश्यारपूर के फगवाडा रूट पर स्थेत रेलाइंस पेट्रोल पंप को लूटेरों ने बनाया निशानना पंप कर्मी से 50,000 की नकदी लूट हुए फरार अरब हल चल विस्तार से दसुहा में 31 रफ्तार कार ने अलग-अलग जगों पर दो व्यक्तियों को टक्कर मार दी जिस कारण दोनों व्यक्तियों की मौके पर ही मौत हो गई वही मौत कों की पहचान अमरितपाल सिंग निवासी गाओं कालोवाल और बक्षी राम निवासी गाओं बलगन की तौर पर हुई है इस मौके पर पारिवारिक सदस्यों ने बताया कि अमरितपाल सिंग दसुहा सिवल हस्पताल रोड पर स्थेतेक एटीम से पैसे निकलवाने के लिए गया था जैसे ही वे पैसे निकलवाकर मुख्य सडक को पार करने लगा तो पीछे से आ रही तेज रफ़तार कार ने उसे कार चालक ने तेज रफ़तारी से कार को दसुहा बलगन रोड की तरफ मोल लिया और सिर्फ दो किलोमिटर की दूरी पर ही कार चालक ने खेतों को पानी लगा कर घर लोट रहे सत्तर वर्षे बज़ुर्ग बक्षी राम को कुचलता हुआ आगे भाग गया तो वहीं सडक हा कारी जस्बीर सिंग ने बताया कि इस हाथसे को उन्जाम देने वाला कार चालक अभी फरार है दे रहा तो पुलिस ने घटना वाले स्थान से कुछ ही दूरी पर घटना में शामिल कार को अपने कबजे में ले लिया है मृतकों की पारिवारिक सदस्यों की ब्यान दर्च कर मामला दर्च किया जा रहा है दोनों शवों को दसुहा के शब ग्रह में रखवाया किया है और मृतकों का पोस्ट माटम करवा कर शवों को पारिवारिक सदस्यों को सौंप दिया चाईका हो श्यारपुर से हल्चल के लिए अंकुष गोईल की रिपोर्ट ये तेला ब्रदर दोने तो बड़ाम रिंदरे ना केंदरा बेंकला के पैसे कडोना आई सी एक का कार खड़ी ये थे लगई एश आरपुर सेहर तो आ रहा रही थी इनों रूड ते सहर ते खड़े नों इन्हें हेट कीता आईजी स्पॉर्डे ली उत्थे डेथ होगी इस पला आटा उदे लागियों परामद होई ये पता लगा को रवेपन दाय मुंडा फोग जी ये ने एक्षिडेंट किता आप हो है तक फरारा मेले आ निगा ते बड़ी माडी कटना होई ये जी मुंडा साथा चबीस ताइस साल दा मुंडा साथा से गा जी ता बंदा दो ब गड़ी चला रहा है तो ड्रिंक किती ये नशेवे सीगा हिट कांत वाद फरार हो गया और अग्गे जाकर गड़ी शाड़ती हैंगी ठीक चाड़िया फरार हो गया किमान कर दे और और अहीं कोर्माट तो ही चानने हैं एह होजे हाथ से रूखन चाहे रहे हैंगी हाजी कल स जाल अंदर की मकसूदा सबजी मंडी में एक कारोबारी से तेज़दार हत्यारों के बल पर करीब साड़े साथ लाक रुपेयों की लूट हुई है मकसूदा सबजी मंडी के टाइगर अजनसी के मालिक के साथ ये वारदा तक गतरात्री करीब बारहें बज़े हुई तो वहीं घटना की सूचना मिलते ही थाना डिविज़न नमबर एक की पुलिस जांच के लिए मौके पर पहुँची पुलिस ने देर रात कारोबारी के ब बारहें वज़े अपनी दुकान से करीब 20 कदम दूर अपनी एंडेवर कार में बैठने लगे तो इस दुरान उन्होंने रुपेओं वाला बैग कार के अंदर रख दिया और कार का गेट खोल कर अपने वरकर को किसी काम से बुलाया इतने में एक युवक उनके पास आकर ख थी भी आधम के और कार के अंदर पड़ा पैसों वाला बैग लेकर फरार हो गए उन्होंने कहा कि बैग में करीब साड़ी साथ लाक रुपे कैश मोबाइल फोन और अजनसी के अंदर की कुछ चाबियां भी थी उन्होंने पुलिस को बताया कि जो लुटेरा सबसे पहले आ रहे थे सभी की उम्र जादा नहीं थी तो वहीं पुलिस एरिया के सीसी टीवी ठंगाल रही है जानंदर से पंकर शर्मा की रिपोर्ट अनने ख्राइब यह मतबधे उन्होंने मेरे शर्मा क्लीना जो मैं उम्र्ड देखी मैं संगे ए मनु जो को करता है नहीं तो और जो तैन दो निवटेर होर ओवी उन्हें उन्हें जो एक मुनदा नहीं हें घुटेरीले आज़ रही थी तो उन्हें चुना निद्धर उलग सब्सक्राइब ने एक शिकायत पर पासपोर्ट जारी करने से सबंदेत रिश्वत के मामले में शेत्रिय पासपोर्ट काराले जालंधर के जालंधर के एक शिकायत करता ने अपनी पोती और पोते के लिए निया पासपोर्ट अपलाई किया था जब शिकायत करता उक्त दोनों पासपोर्ट की स्थिती की जांच करने के लिए सहाइक पासपोर्ट अधिकारी को मिला तो उन्होंने पासपोर्ट जारी करने के बदले कथित तौर पर 25,000 रुपियों की रिश्वत की मांग की ये भी आरोप लगाया गया है कि आरोपियों ने शिकायत करता को बताया कि रिश्वत की रकम आरपियों एवम एक और एपियो उन्हें ग्रिफतार कर लिया जिसके बाद शेत्रीय पास्पोर्ट कारयले जाल अरूपियों की रहाइश और ये की तलाशी ली जा रही है अब तक लगबग 25 लाक रुपए की नकदी और गैर करूनी दस्तावेज भी बरामत किये गए हैं जालंधर से पंकर शर्मा की रिपोर्ट पासपोर्ट दफ्तर दे विच शापे मारी किती है जिस्तों बाद ओना वल्लों एक खेतरी दफ्तर जड़े दे विच मुख सहायक सीगे अनूप सिंग ओना नूँ ते ओना दे नाल दो सहायक पासपोर्ट जड़े अफसर सी ओना नूँ गिर्फतार किता पासपोर्ट से जिना नूँ जारी करन दी गाल किती गई सीगी ते उस दे एवज वेच्च एपी ओ जड़े हागी ओना वल्लों पच्ची यार पे दी रिश्वत मंगी गई सीगी और इसे दे अधार दे उत्ते अज चापे मारी किती है और चापे मारी दे वेच्च एपने कप्ची वेच लेए गई और नाल जड़ी इतलाशी लेंटे पच्ची लाखर पे दिन रगदी जड़ी है गी ओब नामद होई गया और उस ते नाल नाल जड़े मुख अधकारी है ग पासपोर्ट दफ्तर दे वेच्च उना नो भी गृफ्तार किता है हुश्यारपुर के फगवाडा रोड पर स्थेतर एलाइंस पेट्रोल पंप पर लोटेरों ने पंप कर्मियों से पचास हजार रुप्यों की नकदी लूट ली और फरार हो गई यह पूरी घटना सीसी ट पोष्ट लूटेरे प्लैटिना मोटरिसाइकल पर सवार होकर आए जिन्होंने पंप के मुख्य कारेले में जाकर करमचारियों से पचास हजार रुपे लूट लिए दो लूटेरे हाथों में पिस्तॉल ये नजर आ रहे हैं और वे एक करमचारी की पिटाई भी करते हुए नजर आ रहे हैं जिसके चलते करमचारी ने अपनी जान बचाने के लिए तुरंत उन्हें पैसे सौंप दिये लूटेरों द्वारा अन्य करमचारियों की जिबों की भी तलाशी ली जा रही थी लूट के बाद लूटेरे पंप से भाग गया और उनके भागने का वीडियो सीसीटीवी में भी रिकॉर्ट हो गया मॉडल टाउन थाना के एसेचो सुखजीत सिंग ने जानकरी देती हुए बताया कि रात करीब साड़े आठ बजे उन्हें सूचना मिली कि पंप पर डकैती हुई है वहां पहुंचकर उन्हें बताया कि पुलिस की अलग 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 कि जांच कर रही है और जल्द ही लुटेरों को पकड़ लिया जाएगा तो वहीं सीसीटीवी को देखकर आसानी से अंदाजा लगाया जा सकता है कि लुटेरे खुले अंप पंप में घुसे थे बिना किसी डर के चंद सेकंड में लूट कर भाग जाते हैं फिलहाल पुलिस इसने सीसीटीवी कब्जे मिलेकर जांच शुरू कर दी है हुश्यारपुर से पंकश शर्मा की रिपोर्ट अज शामिय सान ने इंफ्रमेशन हुई सी कि आठवाज के चौवी मेंट ते क्रीब इसे ते नौजवन पल्टिना मोटर सेकल ते आया नकापोश मोटर सेकल आया आके जड़ा इनन दे पाटॉल पंप दे शुरूम दे अंदर गया उत्ते जड़े लग्यों बट्टे सी उनना दे कुनों हो अपना कैश संभाल रही सी उनना ने आके एक ने अनना नो पिस्टल दखाया ते एक दे कुनों वी हजार पे जड़े दॉस्तरे ने ते एक दे सीची टीवी फोटेज बगारा चेक कर रहे हैं ते ओधी अगे तुपतीश जारी है सीची टीवी दे विच तिन लड़के जड़े या ओंदर आओं दे दखाई दे रहे निकाब पोश्ट ने उनना दा फेस नजर नहीं आ रहे ते बाकी एडिया तुपतीश जारी है पंजाब के वित्य मंत्री हरपाल सिंग चीमाने सिवल अस्पताल संग्रूर के एमरजंसी वार्ड में नई अत्या अधुनिक डायलेसिस मशीन का उध्खाटन करती हुए कहा कि मुख्य मंत्री भगवन सिंग मान की अग्वाई वाली पंजाब सरकार राज्य के सभी सरकारी हस्पतालों में मरीजों को सर्वोत्तम स्वास्ते सुविधाएं उपलब्द करवाने के लिए पूरी तरह से वचन बद हैं। डिप्टी कमिशनर जतिंदर जोरवाल, पंजाबी कलाकार करमजीत अनमोल, सिवल सर्जन डॉक्टर किरपाल सिंग भी मौजूद रही। संग्रूर से हल्चल के लिए जसवीर मान की रिपोर्ट। पुलिस कमिशनर जालंदर स्वपन शर्मा की अगवाई में जालंदर कमिशनर 8 पुलिस ने शहर में गैर कानूनी हत्यारों की सप्लाई करने वाले एक गिरों का परदाफाश करने में सफलता हासिल की है। इस संबंद में जानकारी देते हुई ACP क्राइम परमजीत सिंग ने बताया कि उन्हें सूचना मिली थी कि शहर में हत्यारों का गैर कानूनी धंदा करने वालों का गिरों सरगर्म है। जिसके बाद पुलिस ने चापा मार कर आरोपी को काबू कर लिया जिसकी पहचान बलजंदर सिंग और माइकल निवासी गाउं उगी नकोदर के तौर पर हुई है। शरी स्वापन शर्मा जी अधित्या वारियर आईपेस जेना ट्रेक्शन थे मारे अंस्तना थे खलाप जो काब बेजी किती है जारी है। अमरिसर के थाना सिवल लाइन और थाना रंजीत अवेन्यू कर रहा है। पुलिस को एक बड़ी सफलता हासिल हुई है। जिससे और भी खुलासे होने की संभावना है। जिससे और भी खुलासे हुई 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 है। अमरिसर के थाना गेठ हकीमा के अधीनाती राधा कृष्णा कलोनी में पतंग बाजी को लेकर दो बच्चों में भ्यानक लड़ाई का मामला सामने आया है। जिसके चलते ग्यार हैं वर्षिये विराज नामक बच्चा गंबीर उससे घायल हो गया। जिसे उपचार है तो अस्पताल में भरती करवाया गया है। जहां उसका इलास चल रहा है इस मौके पर पीडित परिवार ने बताया कि उनके बच्चे का नाम विराज है। गत दिनों पडोस में रहने वाले एक लड़के के साथ पतंग बाजी को लेकर उसका छगड़ा हो गया था। जिसके चलते उस लड़के ने वह उसके परिवार ने उनके बेटे को घर बुलाया और उसके साथ बुरी तरहें से मार पीट की गए और उसे छत से नीचे फिंक दिया किया। जिसकारण उनका बच्चा गंभीर उपसे खायल हो गया। जब उन्हें इस बारे में पता चला तो उन्होंने उसे अस्पताल में दाखिल करवाया जहां उसका उपचार चल रहा है। अमरी साहर से हल्चल के लिए सुनील खोसला की रीपो। ना ओचल लिएस सब्सक्राण फिंटें जए मांगा लुआ है। वेगाया पिया हूए मेरे बुरी तरहुड़ है। जब उन्हों कर दो कर दो चुट्रा की होती है। थे नौक साल दा बच्चा विराज उनो नो सट लगी है सिर्दे उते और ये कर दे कह रहे है भी जान दे निग्वान ची का मुड़ा रहे ही या वह उन नों तकामा रहा है जिदन अधी करके न चाह लगिया एक दो दिन पर लड़ेने थे उन तक जो तस्दीक और बच्चे आन आप पर मसला है पकी जे किसे वाड़ेदी भी निवालमेंट निखलेगी थे खलाफी कारवे की जाएगी होश्यारपुर के टांडा उड़ुबन के अधीन आते गाउं जहूरा के एक नौजवान की अमेरिका में एक सड़क हास्ते के दुरान मौत हो गई मृतक की पहचान वरिंदर सिंग निवासी जहूरा के तौर पर हुई है मृतक के पारिवारिक सदस्यों से मिली जानकारी के मताबिक वरिंदर सिंग लगबग एक महाँ पहले अमेरिका गया था और वैं अमेरिका के इंडियाना शहर में रह रहा था गत दिनों जब वरिंदर सिंग काम से सैकिल पर वापस निकला तो मिसवाक में हाईवे पर पीछे से आई तेज रफ्तार कार ने उसे टक्कर मार दी जिस कारण वरिंदर सिंग की मौके पर ही मौत हो गई इस मौके पर मौत की माता ने बताया कि वरिंदर की उम्र 20 वर्ष थी और उसके पिता की लगबग 6 वर्ष पहले मौत हो चुकी है वरिंदर सिंग की मौत की खबर मिलने पर गाउं में शोक की लहर पाई जा रही है तो वहीं पारिवारिक सदस्योनी केंद्र और पंजाब सरकार से मांग की है कि मौत की देह को भारत लाया जाए ताकि वे उसका अंतिम संसकार कर सके हो श्यारपूर से हल्चल के लिए अंकुष गोईल की रीपोर्ट में उन्दनों दसके मिने होए जी बेनों एक गयास के सिंदे काम करदा था आसी अपने डूड़ी ख़तान कर दो बाद अपने काम तो कार वापस आ रहा थी तो रहों आड़ों गड़ी आई जडिये नू आके ठकर मारी थे नारी हाद ए जोड़ी मौत लूब आ को तो बहु सुल्तान पुर्लोधी के कपूर्थला मार्क की गत रात्री की एक वीडियो सोशल मीडिया पर काफी वाइरल हो रही है जिसमें एक स्विफ्ट डिजायर कार को चानक आग लग जाती है और इसकी जानकारी रहागी रोदवारा पुलिस को दी जाती है जिसके बाद पुलिस वारा मौके पर पहुंचकर फायर ब्रिगेट की टीमों को बुलाया गया और आग पर काबू पाने की कोशिश की गई और काफी समय के बाद आग पर काबू पालिया गया लेकिन तब तक गाड़ी पूरी तरह से जल कर राख हो चुकी थी और आग की लप्टे भी दूर दूर तक दिखाई दे रही थी ये गाड़ी ही माचल प्रदेश से समंदित बताई जा रही है हलांकि मौके पर ना तो गाड़ी का ड्राइवर मिला और ना ही कोई और गाड़ी सबार व्यक्ती इस सबंद में जानकारी देते होए भूलाना चौंकी के इंचार्ज एसाई पूरण चंद ने बताया कि उनकी तरफ से हिमाचल प्रदेश की पुलिस के साथ संपर्क किया जा रहा है और मामली की हर एंगल से जांच की जा रही है जालंधर से पंकर शर्मा की रिपोर्ट में आठवी प्रभात्वेरी मंदिर प्रांगन से निकाल लिगी जिसका शुभारंब रतन ब्रदर्स के मालिक एवम मंदिर प्रमंधक कमिटी के प्रधान मदललाल खिंदर के सुपुत्र विशाल खिंदर और अनुराक खिंदर ने विशेश्रूप से वस्तित होकर दीप प संजीव सारंगल भरत महाजन, रजत महाजन, राकेश मीनिया, रगजीत सिंग, सुमन महाजन, कमला देवी की और से पुष्प वर्षा कर इस प्रभात्वेरी का स्वाकत किया गया इस मौके पर प्रधान मदनलाल खिंदर सचेव सत्पाल पाला उंप्रकाश लोच, वाइस चेर्मेन स्वन यादव महेश अंगुराल, अमरनाथ कुलदीप लकी गई, कैशियर बलबीर लोच, विजय पाठी, सौरव वसन, चमन पाठी, गुर्दियाल पाठी, अजे डालिय चरंदास कलसी, पवन कुमार, रूबी, जंग बहादुर, जयकी कमल डालिया, लकी, इस्त्री, सत्संग सभागी प्रधान देयावंती, सचिव कृष्णा देवी, संतोष, रमा, जस्बीर, उशा लोच, शोभा मेनिया, अरुना लोच, राजरानी, विमला, बिश्नो, कुस तुम, राणी लोच, कांता, बॉबी, सहत, असंख्य भक्तिजन भी मौजूद रहे, जालंदर से हल्चल के लिए कैमरामेन सुरेंदर बाबा की रिपोर्ट प्रवाद सेवान, उनने आई होई पर वाज खरीदा मान सतकार किता, लंगर दी सेवा किती है, चापानी दी सेवा किती है, बेंतमाया भी सेवा कराई गई है, सो मैं आज देस मोगे लिए अधे, कर्ण कलेव, वेलफिर सेटी नों लख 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 वदाई दिना, लख लख अधे सतको रविदास माराई चरना के अरदास बेंती करना सचे पाच्छा जियो, कर्ण कलेव दे जिनने भी साथी ने मेंबर सेटी सारी संगत एनाते मेर परहाथ रखना ताकि इसे तरह माराजी आप दिए चरना देवेचे रहे के आप जिता कुंड कान करते हैं, सारी या संयोक्त किसान मोर्चा की और से भारत बंद का एलान किया था, जिसका असर फिरोजपुर में भी देखने को मिला, जहां दुकान दारों द्वारा किसानों का पूरा साथ देती हुए दुकान ने बंद रखी गी, इसके साथ ही दूसरी जथे बंदिगों द्वारा भी किसान धरने में शामिल होकर उनकी हिमायत की गी, तो वहीं किसानों द्वारा साथ नंबर चुंगी पर अपना धरना प्रदर्शन कर सरकार को चितावनी दी कि जल्द से जल्द उनकी जो मांगे है उन्हें माना जाए, नहीं तो संघर्ष को और तेज किया जाएका, और जो शंपू बॉडर पर हर्याना सरकार की और से विश्व विधायक रमन अरोडा के प्रयास से महानगर में दूसरी बार विश्व विख्यात आध्यात्मिक प्रवक्ता जया किशोरी के मुखार विंद से श्रीमद भागवत महापुरान ग्यान यग्य की गंगा बहर ही है, जिसके चौथे दिन किश्वात कैबिनेट मंतरी लाल चंद कटारूचक, केबिनेट मंतरी कुल्दीप सिंग धालीवाल, मुख्य ति थी व पूर्व सीपीएस केडी भंडारी, बत और विशेशा ति थी ने संत समाजव विश्व विख्यात अध्यात्मिक प्रवक्ता जया किशोरी, आयोचक, प्रमुख विधायक रमन अर प्तरूप से दीप प्रज्वलित करकी, सभी गणमान्यों का स्वागत आयोचक, प्रमुख विधायक रमन अरोडा, महेश मकीजा, राहुल बाहरी वराजु मदान ने किया, जिसके उपरांत करम योगी भगवान श्री क्रिश्न का जनमोत्सव बड़े ही आनंद और हर्शो लास के साथ धूमधाम से मनाया गया, इस अफसर पर सभी शरधालू पीले वस्त्र पहन कर कथा में शामिल हुए, वा आयोचकों द्वारा पंडाल को रंग बीरंगे गुबारों व खिलोनों से सजाया गया, वेश्व विख्यात अध्यात्मिक प्रवक्ता जियाकिशोरी के भजनों पर नरित्य करते हुए पोष्प वर्षा कर मिठाईयां बांटी गई, कैबिनेट मंत्री लाल चंद कटारू चक ने आयोचक संस्था को साड़े पांच लाग की राशी भेट करने की घोशना की, वा कैबिनेट मंत्री कुल्दीप सिंग धालीवाल ने भी आयोचन क भदाई देते हुए पांच लाग एकावन हाजार की राशी भेट करने की घोशना की, कथा के दोरान श्रीक्रेश्न रसीक शोक शर्मा वाशु शर्मा भी शामिल हुए, आयोचन में दविंदर वर्मा, अरुन, आनन, विनोत शर्मा, गौरव अरोडा, आतेश अरोडा, गी आतिया ही देश चड़ा ने भी सेवा सहयो किया, जालंदर से हचल के लिए कैमरामेन राज बीर की रिपोर्ड, मेरे बहुत ही सतकार जोग मेरे वीर, मंत्री साब, वैसे तह मैं मंत्री सारु नों हमेशा पाजी ही कंदा है, क्योंकि ए चंगे देल दे इंसान ने और तार्म एक परवीती देने, मैं थोड़ा जाया सारे दसना चाहना है, शिरी कष्टनिवारन बाला जी सेवा परिवार सारा जड़ा कार जाया, किसे को लो आसी कोई पैसा नी लेंदे जी, इस सारा संगत रूप दे वेचे, जित्वा डिवर के मंत्री आ के सार डिचो रीच पाके ज आज उसना आम जड़ियां संस्थामा ने नॉर्मल की कर दे हैं, जितों आरती बासते, एकी हजार जारा जार रेट रख दे, असी जड़ी आरती है, और देखो, जड़े बार जोड़ें दी सेवा कर रहे हैं जी, उनननो बला के आरती करवनें जी, जड़ियां लेडिस आपना जान दे उननकोल असी आरती करोने जी, बहुत इसकार जोग, आज एस पागाँ परे देंते, एस कथा दे, चोथे देंते साफसर दे, एड़ी वड़ी गिनतीज, पंजाब दे साब तों परसेद सायर, जलंदर दे परवारां चुआए, मेरी प्यानों ते प्रावो, मेरे बहुत प्यारे जीज, तो आड़े, एस सेर दे, एम एले, रमन रोडा जी, और इस सारे मंचनों और्गनेस कर रे, इस कमेटी दे, सदकार जोग, सदस्चे, और मेरे मंचने बैठे मेरे बहुत ही, सकार जोग, गुरु सेवान, और तुसी सारे आज, जयाक सोरी जी नू एते सुनले आयो, और मेरे लिए पागावाला देना की मैं भी आज, तो आड़े बरगियां, रूहां, एस मनुखी जज़वे नू, एस सारे ग्यान हासल करने वाले महौल नू मैं आज, आपनी अखा ना देख रहे हैं, आपने करना ना सोन रहे हैं, ते मेनू आजे थे, आके भी बड़ा, गर में सूस हो रहे हैं, मैं पिछली बार भी आया सिगा, सो, सब तो पहलों था, तो आड़ा सब दा, बहुत बहुत तनवाद महंच दे, सारे प्रवंदकान दा तनवाद, कि तुसी इनना मान सतकार सानू देता है, सो मैं अपनी टीम बर लो भी तो आड़ा सब दा, थैंक्स करदा, और प्रक्रिया, मैं हमेज साथ सांग दे विचो तेन चीजां नोड करना हुनना, साथ सांग, सेवा, ते सिमरन, जे तुसी सिमरन कर दे यो, साथ सांग जान दे यो, ता फिर डिलिवर नि कर दे सुसैटी च, सेवा दरूप च, ते ओहो अधूरा जया मन्या जन्दा, एक कंबिनेशन है, एस सारी सुसैटी दे अंदर, सिरिष्टी दे अंदर, सो मैं पजाव स्कार बल्लों, अपने बल्लों भी तो अडेस अजोजन दी सफलता दी कामना करदा, और मैं मीद करदा कि तुसी, जदों ज्याक सोरी जी, अपने उना अमुले बचना नूँ, आपने बल्लों तो अड़ना सांजा करने गेता तुसी, बहुत को जोज तो सिखोगे, और मैं भी जिनना चरे थे बैठा मैं भी, एस बहुत ही खूबसूरते अमोशनल एस फंक्सन दा मैं अनुबब हासल करांगा, तो मैं आपने बल्लों मेरा अक्तियारी कोटा जड़ा मैं पांजला कर पिया, तो अड़े इस फंक्सन दा मैं देना और मेरी अमीद है, मेरी कामना है कि आसी एसे तरह एक दुझे दे सहजोगी, एक दुझे दे पूर्क बने रही है, सो अड़े बहुत बहुत तन्वाज शुकरियाद उसे इन्हा पयार देता है, जिवूदे बसने रवो चट्ड़ी कला जड़ो, साड़ा जिलंतर चट्ड़ी कला जड़े, तो अड़े बहुत बहुत तन्वाज फंक् estate मेरे बादेती लिए। मेरे वड़े वीर पंजाब सरकार्तों मंत्री लालचन जी जिनने पांज लाग खुरुपया इस अंस्तानों देता है मैं फिर आप जीनूं बिंती कर दें सार आजी किसे को कोई पैसा ही कठा नहीं कर दे जी ए सारे ही तो अडेवर गे दानी पूर्ष आके इहते सेवा कर दे हैं तो कदी कम ही कम ही नहीं आई क्योंकि जड़ा इपुंदा पैसा है तो अडे रगे हताँ तो दान हो के अंदाए सानू तो अधे नल वादा ही वादा हूंदा तो इसकर के इथे आने में तोडरे सारे अंदा बहुत-बहुत अन्वाद करदा हैं और हमेशे ही हर साल तुसी आंदे हो और ईदेह अगे अनदेर होगे मर्य हीमि देनल मही कुई तोडरे भी भाथ-भशद करदा सा पागवद कथा दे विच्चो सीख के जाना बच्चे आने सिख़ आए सो मैं अपने मांजोग MLA साब रमन अरोडा जी जिननारे सदेते में आया है सोनी जी सारे तुसी प्राव मेरे नाल मेरे कैबनेट कली कटारू चक जी जिनने भी महमान आये सब नू जी हैं सब दा बहुत बहुत आनवाद और मैं इस कथा वास्ते अपना जड़ा अक्षारी फंड है और चो तेनला करपिया जड़ा अपने प्रावन अरोडा जी दू आपा द्यांगे तांजो अगे भी एतना रवधिया प्रोग्रम जड़े हो सकन समाई दे वेचेना प्रोग्रम मादी बहुत लोग आए बहुत बहुत अड़ा सब्दा तानवाद मैं मैसूस करदा मैं कि अपनी बेटिया नो जुरूब पर संसकार्द करिये हर माबाप अपनी बेटी नो भी बाई कोई पची साल पढ़ांदा वाई लखांदा वाई और बितो भारा खर्च करके ओदा दूसरा जनम होंदे जो दो दा बया होंदा वाई जड़ी माँ अपनी बेटी नो सीतावर के संसकार दोगी ओस माँ दी बेटी कदी निराज खोके अपने पेक्के कारनी आएगी लेकिन अज दुख दी कहला है जे परवाद पर जमाड़ी नोक्चो गुंदी है जे बेटी अपनी माँ नो फोन कर दी है कि मेरी सास में नो अगल कह रही है ते सास माँ की कहन दी है कि बेटी मैं आ रही हो नहीं लेकिन सीता मा दी माता ने सीता नो जो डोल्डी तोरना सी उन्हें की सिख्या दिती सी कि अपने पेक्के का अदा मान नी करना अपने पेक्के का अदा मान नी करना सीता रानी सी जमीन तक दी प्यार नी दख्या सी लेकिन 14-14 साल दा बनवास उनने पति शिरी रामनों होया, तो बनवास शिरी रामनों होया सी, लेकिन सिता माने अपना तरम समिधे होई, चोधा साल शिरी रामना बना दे बेच बिताएगी, क्या से संसकार है आड़ी बेटियां को है, ये बचारन दी लोड़ा, ये कता हो गई, चले गई, सुनल लेई, रोमान जी दा खर्चा भी हो गया सारे अधा लेकिन जो ते अमल ना कीता ते फिर अधा को माइना नहीं है इधा को मैना नहीं है मैं अपनी मामा नूँ प्रिया पैना नूँ बिशेश तोर ते जिते मेरी या पैना बेठी होने मैं गल करदा मैं मेरी यह दो बेटियम है, मेरी दो पोतियम है कि मेरी दोती ही है, लेकिन जड़ी मा डोली तुरन लगे अपनी बेटी नों संस्कार दोगी, कि सस तरी माम है, सोरा तरा बाप है, ननान तरी पैन है, उसका अज कर दिकलेशनी पहेगा. समय बहुती नारमल चल रहा है, बड़े प्रेम के साथ, दो लाइने मेरे यहां बैठे बटे विचार आई, रमन रोडा जी, दो लाइने सिरफ बोलनी है, क्या कहना है, इस देश की पावा निमिट्टी को, इस देश की पावा निमिट्टी को, हम बजुर्गों की शान कहते है और खिलते हैं जहां सनातन के प्रबक्ता, ऐसे ऐसे जयाक्षोरी जैसे हम उसको हिंदोस्तान कहते हैं, और ये हिंदोस्तान की ही गाथाए हैं, देवियां हिंदोस्तान की हैं, जो चिक-चिक कर आपको जगाने में लगी हुई हैं, उठो देवियो, संभालो और जागो, इ इस देश में जगने का समय आ गया है। तो वही बर्नाला में रेलवे स्टेशन के पास नहरू चौंक में भारतबंद के आवाहन को सफल बनाने में भिवन संगटनों की निता सक्रिय रूप से लगे रहे। दसुहा में एक तेज रफ्तार कार ने अलग अलग जगों पर दो व्यक्तियों को मारी टकर दोनों की हुई मौत। जालंधर की मकसूदा सबजी मंडी में एक कारोबरी से तेज़दार हत्यारों के बल पर हुई लूट लूटेरे 7.5 लाग की नकदी लूट हुए फरार। खुश्यारपूर के फगवाडा रूट पर स्थेत रेलाइंस पेट्रोल पंप को लूटेरों ने बनाया निशानना पंप करमी से 50,000 की नकदी लूट हुए फरार। इसके साथ ही अब तक की गतिवी धियास मप्त होती हैं और ताजा चानकारी के लिए देखते रहे हल चलूट